अपने गाउ में सुशान सिंग राशपू जब 17 साल बाद लोटे थे सुशान सिंग राशपू जब अपने पुष्टैनी घर पहुँचे थे गाउ में उन्हें देखने के लिए भीड कैसे उमर पड़ी थी आज वो पुरा गाउ कैसे हल गया है और वो रोकर बिहाल है वो गाउ सुशान सिंग राशपू तो उस गाउ में कितना प्यार मिलता था आप शायद ही ये जानते होंगे लेकिन सुशान सिंग राशपूत के उस गाउ में आज मातम है नहीं है उनका लाडला सुशान्त वहां जो वहां प्यार पाकर गाउं में पतल में खाना खाकर पुराने दिनों को याद कर फूट फूट कर अपने गाउं में परिवार के बीच अपनी घर की मा जैसे आंटी से मिल कर रोया करता था वह सुशान्त सिंग राशपुत आज जो फिल्म इंडस्ट्री में आने के बाद रो भी नहीं सकता और सुशान्त सिंग राशपुत के गाउं की ये दर्द भरी तस्वीरे हम आपके बीच लेकर आए हैं सुशान्त जब पकड़ कर हाथ कैसे रोते बिलखते नजर आए थे गाउं की घर की सुशान्त सिंग राशपुत की वारत जब सुशान्त को वहाँ प्यार मिला था रो पड़े थे सुशान्त हसते हुए सुशान्त के आखों में आसु आ गया था वहाँ उस लमहे की ये तस्वीरे आज हर किसी को रूला रही है तब सुशान्त के चहरे पर हसी और खुशी दोनों ही थी क्योंकि वो लम्हा सुषान के लिए आज भी बहुत तकलीब दे है क्योंकि सुषान सिंग राशपुत अब जहां भी होंगे पुराने दिनों को याद तो करते ही होंगे तब की बाते सुशांत को रुला रही होगी आखों में आसु होगे क्योंकि पिता के आखों में आसु कभी भी सुशांत सिंग राशपूत नहीं चाहते थे सुशांत के चेहरे पर ये आसु सुशांत को आज भी उनके दिल को रुलातो रही होगी जहां भी सुशान्त होंगे अपने चाहने वालों को कहा सुशान्त ऐसे रोते बिलगते छोड़ना चाते थे जो कदम उन्होंने उठाया उस कदम को लेकर दुखी चिंते तो सुशान्त के चाहने वाले भी थे नेक्श नाइन नियूस रूम से तृपतिक रिपोर्ट